studyiq ias अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों सुपर बग्स दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बनते जा रहे हैं। हर साल कई हजारों लोगों की मृत्यु होती है सुपर बग्स की वजह से, इसमें कोई दो राय नहीं है। बेसिकली कारण क्या है कि जो bacteria हैं वो antibiotic से रेसिस्टेंट हो गए हैं। मतलब कि कई बार antibiotics का इस्तेमाल, कई बार आपने देखा होगा फैमिली के अंदर आसपास भी हम बिना डॉक्टर के इजाज़त के ऐसे ही कई बार ले लेते हैं, जिसकी वजह से ये जो bacteria है वो रेसिस्टेंट हो गए हैं, उनके ऊपर इन antibiotics का कोई असर नहीं करता, जिसकी वजह से ये सुपर बग्स बन गए हैं। और यहाँ पर एक बड़ी खोज की गई है साइंटिस्ट के द्वारा, डिस्कवर किया गया है Artificial Intelligence से बना हुआ एक antibiotic जो कि सुपर बग को भी मार देगा। तो ये एग्जैक्टली हुआ क्या है, किस तरह से ये मदद करेगा, किस तरह से एआई की मदद से ये पूरा जो antibiotic है वो बनाया गया है, वो सारी चीजें मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वाला जो बैच है दोस्तों नाइन्थ ऑफ जून से हमारा स्टार्ट हो रहा है, इसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इसके अंदर प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी सिंगल बैच में कराई जाती है। इसके फीचर्स की बात करें, जैसे कि सभी क्लासेस लाइव होते हैं, पर्सनल मेंटर आपको अलॉट किया जाता है, और सबसे खास फीचर तो यह है कि अगर आप 2024 का प्रीलिम्स क्रैक कर लेते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट में आप मेंस की प्रिपरेशन कर पाओगे। मतलब कि यहां पर studyiq के हेडक्वार्टर दिल्ली आपको बुलाया जाएगा, यहां पर रहने की सुविधा, खाने की सुविधा, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट। सोच के देखिए, एक बड़ा मौका है। जस्ट यूज द कोड हमारे ऐप में जाकर एंड इसको सबसे कम दाम पर आप अवेल कर पाओगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, एक मेजर Breakthrough हुआ है जहां पर Artificial Intelligence, देखिए मैं हमेशा ये कह रहा था, पिछले बार मैंने एक वीडियो बनाया था कि किस तरीके से एआई का इस्तेमाल करके जो डीप फेक पॉर्न है वो बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से दुनिया में बहुत सारी जो महिलाएं हैं उन, उनके ऊपर गलत इस्तेमाल हो रहा है। तो मैंने उस समय भी कहा था कि एआई का इस्तेमाल बहुत अच्छा है, एआई के इस्तेमाल से हम बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं दुनिया के अंदर, लेकिन इसका दूसरा प्रयोग भी किया जा सकता है गलत इस्तेमालों में भी। लेकिन आज का जो एग्जाम्पल है वो एक बहुत ही अच्छी चीज है। यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स और कनाडा के जो साइंटिस्ट हैं वो एक साथ आए और उन्होंने फाउंड किया एक नया antibiotic जो कि एआई की मदद से बना है। और खास बात यह है कि ये जो नया antibiotic है ये इतना पावरफुल है कि ये सुपर बग को भी किल कर देगा। सुपर बग, जैसा कि मैं पहले ही बता रहा था, ये एक ऐसा bacteria होता है जो कि कई सारे जो antibiotics हैं, जो मेडिसिन हैं, उसके उस उसका bacteria के ऊपर जब कोई असर नहीं होता तो हम उसको सुपर बग्स कहते हैं। और हर साल आप देख सकते हो दो million, two million people in just US की मैं बात करूं तो यहां पर इन्फेक्ट होते हैं और यूएस के अंदर हर साल तेईस हजार लोगों की सुपर बग्स की वजह से मृत्यु होती है। अब क्वेश्चन ये है कि ये पूरा जो bacteria है, ये सुपर बग्स है जिसके ऊपर ये पूरा एक्सपेरिमेंट किया गया एआई के माध्यम से, वो कौन सा है? देखो ये जो bacteria की हम बात करें, जिस सुपर बग्स की हम बात करें, इसका नाम है एसिनेटोबैक्टर बॉमिनी। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, स्पेशली प्रीलिम्स में कई बार आता है कि रिसेंटली ये न्यूज में था एसिनेटोबैक्टर बॉमिनी, ये क्या है? तो बेसिकली ये जो स्टडी किया गया है और ये पब्लिश किया गया है जर्नल नेचर केमिकल बायोलॉजी में ऑन ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे। और ये जो पूरा स्टडी है इसका नाम आप देख सकते हो, deep learning guided discovery of an antibiotic targeting Acinetobacter baumannii. ठीक है, यहां पर जो साइंटिस्ट हैं कनाडा के, कनाडा के फ्रॉम मैकमास्टर यूनिवर्सिटी और यूएस के अंदर जो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है एमआईटी, वहां के जो साइंटिस्ट हैं वो पार्टिसिपेट किए थे ताकि ये जो सुपर बग्स है एसिनेटोबैक्टर बॉमिनी, इनसे कैसे लड़ा जा सकता है। दो हज़ार सत्रह में मैं ऐसे आपको बता दूं, डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये जो bacteria है एसिनेटोबैक्टर बॉमिनी, इसको one of the world's most dangerous antibiotic resistant bacteria declare किया था। एंड ये जो bacteria मैं आपको बता दूं, इसकी वजह से न्यूमोनिया, मेनिंजाइटिस और जो वुंड्स हैं उसके ऊपर इफेक्ट होता है and ultimately this can lead to death. और यूजुअली बताया जाता है कि ये जो bacteria है वो हॉस्पिटल्स के अंदर आसपास देखने को मिलेगा और जो सर्फेसेज होते हैं जहां पर आप टच करते हो कुछ भी होता है तो काफी लंबे समय तक ये सर्फेसेस पर रह सकता है। तो इसकी वजह से जब ये एंटर करता है बॉडी के अंदर तो ये सुपर बग्स की तरह काम करता है। तो ये तो हम समझ गए ये सुपर बग्स, लेकिन क्वेश्चन यहां पर आपके मन में आएगा कि कैसे bacteria जो है वो रेसिस्टेंट हो जाते हैं ड्रग से, मतलब कि इन bacteria के ऊपर, इन सुपर बग्स के ऊपर antibiotics का असर क्यों नहीं करता। देखो जो antibiotics होते हैं वो एक मेडिसिन होता है जो कि हमें बैक्टीरियल इंफेक्शन से बचाता है, जो बैक्टीरियल इंफेक्शन हमारे बॉडी में होते हैं उनसे हमें बचाता है। Antibiotic Resistance तब होता है जब bacteria खुद अपने आप को बदल देता है ताकि मेडिसिन्स का उसके ऊपर असर ना करे। जैसे कि मान लो जब मेडिसिन्स का खोज हो रहा होगा या फिर जब रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रहा होगा, एक्सपेरिमेंट हो रहा होगा, तो एक पर्टिकुलर bacteria के ऊपर हो रहा होगा, राइट। लेकिन जब bacteria अपना फॉर्म चेंज कर देगा तो वो एक प्रकार से ड्रग्स का उसके ऊपर असर नहीं करेगा। तो यही चीज होता है। This ultimately threatens the ability of medicine. Medicine का जो असर है वो कमजोर हो जाता है और जो डिजीज है, जो बैक्टीरियल डिजीज है, उसको ट्रीट करने में मुश्किल आती है। और स्पेशली जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि आज के डेट में क्या होता है, कई बार जो ह्यूमंस हैं, हम खुद जो है कई बार फीवर के समय कोई फीवर हो गया तो किसी ने बोल दिया कि ये ये वाला दवाई ले लो, ये antibiotic ले लो, और हम ले लेते हैं, उसका प्रॉपर कोर्स नहीं करते हैं, डॉक्टर से पूछताछ नहीं करते हैं। तो उन सारी चीज़ों की वजह से भी ये पूरा जो antibiotic, ये जो सुपर बग्स है वो क्रिएट होता रहता है।
और डब्ल्यू एच ओ ने भी ये चीज़ कहा है कि आज के डेट में न्यूमोनिया हो गया, ट्यूबरक्लोसिस हो गया, फूड बॉर्न डिजीज हो गए, इनको ट्रीट करना बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि ये जो bacteria कॉज करते हैं ये डिजीज, ये एंटीबैक्टीरियल रेसिस्टेंस हो गए हैं, ये रेसिस्ट करने लग गए हैं अब, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि रिसर्चर्स ने क्या किया ऐसा एआई की मदद से जिसकी वजह से हमें एक नया, अ, जो, अ, जो, जो antibiotic है वो क्रिएट हुआ, और उस नए antibiotic का नाम क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। देखो बेसिकली क्या है कि अगर कोई नया antibiotic का खोज करना है, किसी, अ, अ, bacteria के ऊपर antibiotic काम करे, ऐसा कुछ अगर रिसर्च करना है तो उसको करने में बहुत लंबा प्रोसेस लगता है, कई वर्ष लग जाते हैं। लेकिन एआई की मदद से आप ये जो पूरा लंबा प्रोसेस है इसको छोटा कर सकते हो, क्योंकि आज के डेट देखो एआई कैसे काम करता है, Artificial Intelligence जो है, जितना ज्यादा आप उसके अंदर डेटा डालते जाओगे वो अपने आप को और ज्यादा बेटर ट्रेन करता जाएगा और आपको एक बेटर रिजल्ट और सोल्यूशन देता जाएगा। तो बेसिकली जो एमआईटी के रिसर्चर्स हैं उन्होंने क्या किया, ये जो bacteria है बॉमनी, उसको लैब के अंदर 7500 डिफरेंट केमिकल कॉम्पाउंड्स के साथ जो है एक्सपोज कर दिया, ये देखने के लिए कि कौन सा कंपाउंड जो है उसके ग्रोथ को रोकने में मदद कर सकता है। फिर उसके बाद क्या है कि ये जो, अ, जो स्ट्रक्चर है हर एक मॉलिक्यूल का, उसको मशीन लर्निंग मॉडल में इनफीड किया गया, उसके अंदर डाला गया, ठीक है। फिर उसके बाद यहां पर जो मॉडल है उसमें यह देखा गया कि क्या हर एक स्ट्रक्चर जो है वो बैक्टीरियल ग्रोथ को रोक पाएगा कि नहीं। मतलब कहने का मतलब यह है, समझिए कि रिसर्चर्स के पास बहुत सारा मान लो केमिकल कंपाउंड है, अब इतने सारे केमिकल कंपाउंड है, क्या कौन सा केमिकल कंपाउंड किस तरह के कॉम्बिनेशन का इस bacteria के ऊपर काम करेगा, तो इसको रिसर्च करने में तो बहुत लंबा समय लग जाएगा। लेकिन अगर हम उसी चीज को, अ, मशीन लर्निंग मॉडल में डाल दें, एआई के अंदर डाल दें, Artificial Intelligence के अंदर, तो वो हमें एक बेटर रिजल्ट दे सकता है। तो यहां पर बताया यही जा रहा है कि रिसर्चर्स ने बहुत सारा जो डेटा है, ये जो केमिकल कंपाउंड्स है, उसका जो पूरा रिजल्ट सामने आ रहा था उसको एआई मॉडल में डालते गए, Artificial Intelligence में डालते गए, और एक बार जो मॉडल जो है वो तैयार हो गया, रिसर्चर्स ने उसको यूज किया to analyse a set of 6680 compounds, and ये, ये बेसिकली दो घंटे के अंदर यहां पर रिजल्ट आ गया। दो घंटे के अंदर बताया जा रहा है कि कई सैकड़ों जो रिजल्ट है वो एआई मॉडल ने रिसर्चर्स को दे दिया। उसमें से रिसर्चर्स ने क्या किया, 240 जो हैं जिसको जो साइंटिस्ट को लगा जो ठीक होगा उसको लैब में ले जाकर एक्सपेरिमेंट किया, और फाइनली ये एक्सपेरिमेंट करने के बाद नौ ऐसे antibiotics साइंटिस्ट को मिले जो कि इस bacteria के ऊपर काम कर रहे थे, इस bacteria के ग्रोथ को रोक रहे थे। लेकिन इन नौ में से भी एक सिंगल ऐसा antibiotic था जो सबसे ज्यादा इस बैक्टीरियल ग्रोथ को रोक रहा था, और उसका नाम क्या है, इसका नाम दिया गया है एबोसिन, ठीक है। ये आप देख सकते हो एबोसिन, ठीक है, ये, ये आपके एग्जाम में आ सकता है अगेन, ये रिसेंटली न्यूज में चल रहा था एबोसिन। ये क्या है, तो ये जो antibiotic मिला है वो अल्टीमेटली कैसे मिला, ये एआई की मदद से यहां पर रिसर्चर्स को मिल गया। तो फाइनली कंक्लूजन यही निकलता है कि हम यूआई के मदद से आज के डेट में बहुत तेजी से केमिकल स्पेस के अंदर आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा रैपिड तरीके से हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं और जो न्यू एंटीबैक्टीरियल मॉलिक्यूल्स है उसकी discovery के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो अल्टीमेटली एक बड़ी अच्छी यहाँ पर discovery हुई और एआई का अच्छा इस्तेमाल किया जा रहा है, मैं तो यही कहूंगा। और इसी के बारे में पूरी खबर थी, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम bacteria की बात कर रहे हैं, इन, इन ये जो सेट ऑफ बैक्टीरियल डिजीज दिए गए हैं इसमें से कौन सा, अ, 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 कौन सा सेट ऑफ बैक्टीरियल डिजीज है ये आपको बताना है इन चारों में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था upsc की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।